है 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 हलो दोस्तों नमस्कार अभी हम लोग पहुंच चुके हैं मौहमदाबाद गोहना में आज डीजे कंपटीशन है डीजे संतोफ राग डायमंड और पिक्की डीजे गोरकपूर के बीच में अभी हम आप लोग को सेट अप दिखा रहे हैं और यह मौहमदाबाद चौक है और आप लोग के सामने जो सेट अप दिख रहा है यह फंतोफ राग डायमंड का बहुत ही बड़ा सेट अप लगा हुआ है आज मौहमदाबाद गोहना में और इसके जफ्ट सामने जो यह सेट अप लगा हुआ है यह बिक्की डीजे आभी हम आप लोग को कमपटीशन की वीडियो दिखाएंगे आप लोग बने रहे हैं हमारे चैनल पे मौट डीजे फाइन में और कुछी देर में आपको हम कमपटीशन की वीडियो दिखा रहे हैं और यह एमप्रिफियर जो एमटी का लगा हुआ बिक्की डीजे के सेट अ इंप्लिफायर है एमटी का अप्रियों विक लिए हमाई, आपिका झाल, तो विक लाटी हमाई मुखिने शप्र भाग जिए दिए मुख करें आज अपेजिए देडिए्ट सेडिए में राटा है करें तेमें आफिक लोगाई लिए, उल राज़ आपेजीया उाजाई सथज के रहलं आधैजंगा कर दोilly कर दोms दिर जाट ओल स धुर ताम को भ Clay का जो एंब है कर दो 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 बेटा, अपने जिले में सामान नहीं मिला गया, जो दूसरे के जिले में सामान मानने चले गई, कब तक मानोगे बेटा? तुमानी बरबादी शुरू हो गई है, अब हम घर पहुच चुके हैं, और कंपटीशन देख के आ रहे हैं मौंदाबाद गवाना का, कंपटीशन तो बहुत थी जवरदर्त था, बहुत बढ़ियां कंपटीशन था, लेकिन, दोनों ही सेटब पहुत ही अच्छा बजरा था, लेकिन जो संतोस राख के पास टुईटर बहुत ज्यादे था, और संतोस राख की आवाज ज्यादे आ रहे थी, और विक्की डिजे की आवाज थोड़ी कम थी, बाकी बेश तो दोनों में ही बहुत तगड़ा था और बहुत तगड़ा बज़रा था दोनों ही सेटम बाई